पुराणों के अनुसार कंस ने भगवान श्री कृष्ण का वध करने के लिए अरिष्टासुर नामक दैत्य को भेजा था। अरिष्टासुर बछड़े का रूप लेकर भगवान श्री कृष्ण की गायों में शामिल हो गया और उन्हें मारने लगा। भगवान श्री कृष्ण ने बछड़े के रूप में छिपे दैत्य को पहचान लिया था। श्री कृष्ण ने उसको पकड़कर जमीन पर पटक पटक कर उसका वध कर दिया। यह देखकर राधा जी ने श्री कृष्ण को कहा कि उन्हें गो हत्या का पाप लग गया है। इस पाप से मुक्ति के लिए उन्हें सभी तीर्थों के दर्शन करने चाहिए। राधा जी की बात सुनकर श्री कृष्ण ने देवर्षि नारद से इसका उपाय पूछा। देवर्षि नारद ने उन्हें बताया कि वह सभी तीर्थों का आह्वान करके उन्हें जल रूप में बुलाएं और उन तीर्थों के जल को एक साथ मिलाकर स्नान करें, जिससे उन्हें गो हत्या के पाप से मुक्ति मिल जाएगी। देवर्षि नारद के कहने पर श्री कृष्ण ने एक कुंड में सभी तीर्थों के जल को आमंत्रित किया और कुंड में स्नान करके पाप मुक्त हो गए। उस कुंड को Krishn kund कहा जाता है, जिसमें स्नान करके श्री कृष्ण गो हत्या के पाप से मुक्त हुए थे। माना जाता है कि इस कुंड का निर्माण श्री कृष्ण ने अपनी बांसुरी से किया था। देवर्षि नारद के कहने पर श्री कृष्ण ने अपनी बांसुरी से एक छोटा सा कुंड बनाया और सभी तीर्थों को जल को उस कुंड में आने की प्रार्थना की। श्री कृष्ण के आह्वान पर सभी तीर्थ जल रूप में वहां पर आ गए। माना जाता है कि तभी से सभी तीर्थों का जल जल रूप में यहाँ है। श्री कृष्ण के द्वारा बने कुंड को राधा ने उस कुंड के पास ही अपने कंगन से एक छोटा सा कुंड बनाया। भगवान श्री कृष्ण ने राधा के कुंड को देखा तो उन्होंने प्रतिदिन उसमें स्नान करने व उनके द्वारा बनाए कुंड से भी अधिक प्रसन्न होने का वरदान दिया था। देवी राधा द्वारा बनाए कुंड को राधा कुंड के नाम से भी जाना जाता है। ऐसा माना जाता है कि अहोई अष्टमी तिथि को इन कुंडों का निर्माण हुआ था, जिसके कारण अहोई अष्टमी को यहाँ स्नान करने का विशेष महत्व है। प्रतिवर्ष यहाँ बड़ी संख्या में भक्त स्नान करने आते हैं। Krishn kund और राधा कुंड की अपनी एक नई विशेषता है कि दूर से देखने पर Krishn kund का जल काला और राधा कुंड का जल सफ़ेद दिखाई देता है।
जो कि श्री कृष्ण के काले वर्ण के होने का और देवी राधा के गोरे वर्ण के होने का प्रतीक है। आपको ये वीडियो कैसा लगा इसे लाइक और शेयर करना न भूलें। ऐसे ही वीडियोज़ के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर बगल में बेल आइकन जरूर दबाइएगा, जिससे इस चैनल पर आने वाले सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलेगी सबसे पहले। राधे कृष्ण।